Hello friends, welcome back to my channel. तो आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Wipro के ऊपर। Wipro के शेयर में अगर हम लोग देखेंगे, स्टॉक में बहुत ही ज़बरदस्त गिरावट हम लोगों को देखने को मिल रहा है और स्टॉक यहाँ पे आपको बहुत ही अच्छे डाउन ट्रेंड मोमेंटम में है। यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे 700 के लेवल से ही एक अच्छा सेलिंग प्रेशर हम लोगों को कंटिन्यूसली देखने को मिल रहा है। वापस से हॉल्ट किया था, पुल बैक लिया और फिर से एक अच्छा जो है हम लोगों को यहाँ पे नीचे की साइड मोमेंटम देखने को मिल रहा है। अब अगर आज यहाँ पे देखेंगे तो हम लोगों को एक पॉजिटिव कैंडल यहाँ पे जरूर देखने को मिला है, लेकिन ये एक आपको हॉल्ट कैंडल भी हो सकता है। तो इसी वजह से जो है हम लोग यहाँ पे आपको एक अच्छा अपॉर्चुनिटी भी मिल सकता है। जो अगर यहाँ पे आपको नीचे की साइड फेल होता है, जितने भी लोग यहाँ पे आपको बाइक किए होंगे लास्ट के 2 दिन में, अगर यहाँ पे आपको ये रिवर्सल फेल होता है तो फिर जो है यहाँ पे आपको एक बहुत ही मेजर मोमेंटम हम लोगों को देखने को मिल सकता है। तो चलिए अब जो है हम लोग 15 मिनट के चार्ट में चलते हैं और देखते हैं जो कैसे हम लोग ट्रेड को एग्जीक्यूट करेंगे। तो 15 मिनट के टाइम फ्रेम में अगर हम लोग यहाँ पे आपको देखेंगे तो स्टॉक में हम लोगों को एक अच्छा जो है डबल बॉटम का फॉर्मेशन होते हुए यहाँ पे दिख रहा है। कल के सेशन में अगर देखेंगे सेकेंड हाफ में आपको बहुत ही ज़बरदस्त रिवर्सल देखने को मिला था। स्टॉक ने बहुत ही स्ट्रांगली यहाँ पे आपको क्लोज किया था, नीचे से बहुत ही अच्छा रिकवरी देखने को मिला। आज अगर देखेंगे यहाँ पे आपको गैप डाउन ओपन जरूर हुआ, बट इसी लेवल के अराउंड सपोर्ट लेके वापस से स्टॉक जो है स्लो एंड स्टडी ऊपर की साइड मोमेंटम कर गया। तो अब यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे 2 दिन में इस लेवल के अराउंड बहुत ही ज़बरदस्त बायर जो है एक्यूमुलेट हुए हैं। अब अगर यहाँ पे किसी भी वजह से कल इस लेवल को ब्रेक कर देता है स्टॉक, तो यहाँ पे भी जितने भी लोगों ने आपको यहाँ पे बाई किया होगा उन सभी का स्टॉप लॉस जो है आपको इस लेवल के नीचे होगा। और यहाँ पे अगर इस लेवल के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करता है तो फिर जो है हम लोगों को एक अच्छा यहाँ पे मोमेंटम देखने को मिल सकता है नीचे की साइड। तो इसी वजह से जो है हम लोग यहाँ पे आपको ट्रेड करेंगे, शॉर्ट ट्रेड के लिए देखेंगे। अभी हम लोग यहाँ पे इस स्टॉक में लॉन्ग ट्रेड के लिए नहीं देखेंगे, क्योंकि जितना स्टॉक ऊपर जाएगा डाउन ट्रेंड में है, लोग उतना बेचने के लिए ही इस स्टॉक को आपको सोचेंगे। तो चलिए हम लोगों को यहाँ पे क्या करना है, हम लोगों का सिंपल है, जब तक स्टॉक जो है आपको यहाँ पे 462 के नीचे एक 15 मिनट का कैंडल क्लोज नहीं करता है, हम लोग इस स्टॉक में एंट्री नहीं लेंगे। एक हम लोग वेट करेंगे एक 15 मिनट का कैंडल 462.5 के नीचे क्लोज हो जाए। अगर यहाँ पे जैसे ही 15 मिनट का कैंडल क्लोज होता है, क्योंकि अगर यहाँ पे देखेंगे तो आपको कहीं पे भी कैंडल जो है इस लेवल के राउंड क्लोज नहीं होने दिया गया है, टच करने के साथ ही यहाँ पे जो है बायर्स आपको एक्टिवेट हो जा रहे हैं। तो इसी वजह से 462.5 के नीचे अगर एक 15 मिनट का कैंडल क्लोज होता है तो जितने भी लोगों ने यहाँ पे पोजीशन बिल्डअप किया होगा बाई साइड के लिए, उन लोगों का जो है यहाँ पे आपको स्टॉप लॉस हिट होने वाला है। तो इसी वजह से जो है आपको इस लेवल का वेट करना है। ऊपर की साइड हम लोगों का स्टॉप लॉस जो है 475.5 के ऊपर होने वाला है। तो क्लियरली 13 पॉइंट का हम लोगों का जो है यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस है।
और अगर यहाँ पे आपको स्टॉक मौका नहीं देता है तो आपको ज़बरदस्ती स्टॉक में यहाँ पे आपको जंप नहीं करना है। स्टॉक यहाँ से हो सकता है रिवर्सल में कंटिन्यू हो जाए ऊपर की साइड, बट अगर नीचे की साइड यहाँ पे होगा, हम लोगों के फेवर में अगर स्टॉक जाएगा तो यहाँ पर हम लोगों को बहुत ही अच्छा मोमेंटम एक मिलने वाला है और ये बहुत ही शार्प फॉल होने वाला है। तो इसी वजह से हम लोग इस स्टॉक को अपने वॉच लिस्ट में रखेंगे। पहला टारगेट यहाँ पे हम लोगों का होगा 450 का, और अगर 450 के नीचे निकलता है तो फिर हम लोगों का दूसरा टारगेट होगा यहाँ पे 425 का। और स्टॉक का जो है आपको मेजर सपोर्ट भी 425 440 के अराउंड है, तो स्टॉक जो है उस लेवल तक इजीली आपको जा सकता है। तो यहाँ पे बस आपको वेट करना है, 462.5 के नीचे ही एंट्री करना है। उसके ऊपर अगर यहाँ पे इस रेंज में स्टॉक ट्रेड करता है तो आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, आपको बस वेट करना है उस लेवल का। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को सभी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।